गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पाठ चौदह टिप टिपुआ पढ़ेंगे। समझ में आया? हमारा जो शीर्षक है टिप टिपुआ, वो किस आधार पर रखा गया है वो बताएँगे। जैसे सार्थक कर रहा है कि नहीं, जैसे कि हम बारिश में जो पानी टपकता है तो उसमें से के किस तरह की आवाज़ आती है? टप टप करके आवाज़ आती है। किस तरह की आवाज़ आती है? टप टप करके। तो उसी का नाम यहाँ पे टिप टिपुआ पड़ा है। तो वो चलिए हम कहानी आपको समझाते हैं, ये समझ में आ जाएगा कि जो शीर्षक है टिप टिपुआ या टिप टिपुआ वर्ड क्यों रखा गया। किसी गांव में एक छोटी सी कुटिया थी, ठीक है, यानी जैसे हम बताते हैं ना कि एक गांव था, तो वैसे ही एक गांव था, वहाँ छोटी सी कुटिया थी। कुटिया मतलब घास फूस से बनी हुई झोपड़ी। कुटिया का क्या मतलब होता है? जो घास फूस से बनी हुई होती है झोपड़ी, उसको क्या कहते हैं? कुटिया। उस कुटिया में एक बुढ़िया अपने पोते के साथ रहती थी, यानी उस झोपड़ी में या जो घास फूस का बना हुआ मकान था उसमें एक बुढ़िया रहती थी। किसके साथ रहती थी? अपने पोते के साथ, यानी उसका बेटे का बेटा, उसे क्या बोलते हैं अपन? पोता। पोता रात को सोने से पहले दादी से कहानी सुनता था। छोटे बच्चों की आदत होती है ना, जो घर में बुज़ुर्ग लोग होते हैं, बड़े लोग होते हैं, और रात रात के समय या दोपहर में जब भी खाली बैठते हैं तो वो कहानी सुनाते हैं। तो वैसे ही जो बुढ़िया थी उसके पोते को रात को दादी से कहानी सुनने की आदत थी, ठीक है, वो हर रोज़ कहानी सुनता था। <coughs> एक बार की बात है कि गांव में मूसलाधार बारिश हुई। मूसलाधार का क्या मतलब होता है? बहुत तेज़ बारिश, ठीक है, जो बहुत कभी कभी देखते हैं ना, बहुत तेज़ बारिश गिरती है, बड़ी बड़ी बूंद गिरती है, हवा पानी चलती है, चलता है, वैसे ही खूब तेज़ बारिश हो रही थी, उसी को बोला गया है मूसलाधार बारिश। बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी, यानी लगातार बारिश हो रही थी, एक मिनट के लिए भी नहीं रुक रही थी। टिप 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 टिप, और पानी गिरने का कैसा आवाज़ आता था? जब पानी गिरता था तो टिप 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 करके आवाज़ आता था। बुढ़िया उस टिप टिप से बहुत परेशान थी। क्यों? कि उसको उस घर में रहना पड़ता था, झोपड़ी था उसके घर, उसमें से पानी चूता था तो चूने से टिप टिप आवाज़ आता था। तो बुढ़िया क्यों परेशान थी? क्योंकि उस घर में पानी चू रहा था। पोता दादी से बार बार कहानी सुनाने के लिए कह रहा था, और पोता कुछ तो आदत थी हर रात को कहानी सुनने की, तो वो उस रात भी जिद कर रहा था, तो दादी बहुत परेशान हुई, ठीक है, उसको बहुत गुस्सा लगा। खींच कर, खींच कर मतलब गुस्सा होकर बोली। खींच कर मतलब क्या होता है? गुस्सा होना, ठीक है। अरे बेटा कैसे कहानी सुनाऊं? उसे बहुत गुस्सा आया और अपने पोते को डांटते हुए बोली गुस्से में कि मैं तुम्हें कहानी कैसे सुनाऊं, इस टिपटिपवा से जान बचे तब ना। यानी जो पानी गिर रहा है, पानी गिरने टपक रहा है, तो उस टपकने से जो आवाज़ आ रही है टिप टिप, उसी को क्या बोल देती है वो? टिप टिपुआ।
क्या बोल देती है, जो पानी गिरता रहता है, टपकते रहता है उसको टिप टिपुआ टिप टिपुआ से जान बचे तब ना। पोता दादी को परेशान देखकर बोला, दादी आप टिप टिपुआ से डरती क्यों हैं? यानी दादी को गुस्सा हुई, दादी ज़ोर से बोलने लगे कि इस टिप टिपुआ से मुझे राहत मिलेगी, मेरी जान बचेगी, तब तो मैं तुम्हें कहानी सुनाऊँगी। तो पोता बोलता है कि आप इसे डरती क्यों हैं, क्यों परेशान हो रही, क्यों गुस्सा हो रही, क्यों डर लग रहा है आपको? तो दादी छत से टपकते पानी को देखकर बोली, यानी उसकी छत से जो पानी टपक रहा था टिप टिप करके, उसको देखते हुए अपने पोते को बोलती है, इस टिप टिपुआ से तो भगवान ही बचाए। ठीक है, यानी भगवान ही बचाए क्यों बोली? क्योंकि भगवान जब बारिश बंद करेंगे तभी छत का पानी टपकना बंद होगा और लगातार बारिश हो रही थी। यह ना तो शेर से डरता है और ना बाघ से, ठीक है। और उसको जो पानी टपकता है उसको कोई किसी चीज़ का डर नहीं होता या उसको कोई शेर, बाघ, भालू आदमी नहीं रोक सकता। इसलिए वो दादी उसको गुस्से में होती है, ना तो शेर से डरता है ना ही बाघ से डरता है। जहाँ इसका मन करता है वहीं टपक जाता है। यानी जहाँ पानी को चूने की चूने की जगह मिलती है वहीं से वो चूने लगता है। कोई किसी से डरे या ना डरे, इस टिपटिपवा से ज़रूर डरता होगा। यानी अब दादी अपने बेटे को बताती है कि कोई शेर से डरे या बाघ से डरे या ना डरे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन इस टिपटिपवा से ज़रूर डरता होगा। टिप टिपवा का मतलब अब आपको समझ में आया, उस छत से टपकती हुई बारिश की बूंद से कहा गया है ना, ज़रूर डरता होगा। क्योंकि आप लोग भी देखो कि अगर आपके घर में पानी टपकेगा तो आप परेशान हो जाते हैं ना, और क्या करते भगवान पानी ना गिरे ताकि हमारा घर ना चुए, हमारे घर से पानी ना टपके, हम ये सोचते हैं, हमको डर लगा रहता है। तो वैसे ही दादी बोलती है ऐसा कोई इंसान नहीं होगा जो टिपटिपवा से ज़रूर डरेगा या ना डरता हो। इसीलिए तो दादी टिपटिपवा किसको बोली, छत से टपकते हुए पानी के बूंद को। संयोग से यानी इत्तेफाक से, जैसे अपन अचानक से कोई मिल जाता है ना, उसके लिए संयोग वर्ड आया है। संयोग से एक बाघ बारिश से बचने के लिए झोपड़ी के पीछे छिपा हुआ था। यानी आपको बताया गया कि मूसलाधार बारिश हो रही थी, लगातार बारिश हो रही थी, बारिश रुक नहीं रही थी। तो वहाँ से उस बारिश से बचने के लिए एक बाघ भी उस झोपड़ी के किनारे आके छुप गया था, क्योंकि जंगल में भी बारिश का पानी तेज़ हो रहा था। बुढ़िया की बात सुनकर वह डर गया। यानी बुढ़िया घर में अपने बेटे को बताई थी टिप टिपुआ। अब टिप टिपुआ मतलब आप लोग कोई जानवर समझोगे है कि नहीं? टिप टिपुआ का मतलब समझ में आएगा क्या, बारिश का बूंद है? तो शेर उस टिप टिपुआ का नाम सुनकर डर गया, क्योंकि दादी बोली ना किसी से डरता है, इसे किसी चीज़ का डर नहीं है।
यह टिपटिपवा ना जाने क्या बला है। ठीक है, दादी अपने पोते को बोल रही थी तो शेर डर जाता है और मन में सोचता है, पता नहीं ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे दादी टिपटिपवा बोल रही है, शायद बहुत खतरनाक चीज़ है। ठीक है, वो बड़ा जानवर होगा, खतरनाक जानवर होगा जो किसी से नहीं डरता। इससे पहले कि वह मुझ पर हमला हमला करे, यानी मुझे अपना शिकार बनाए, यहाँ से तुरंत भाग जाना चाहिए। सिर्फ वो दादी की बात सुनकर, वो देखा नहीं अंदर के अंदर क्या है। ठीक है, तो एकदम डर गया से दादी की बात सुनकर के टिपटिपवा पता नहीं कौन सी बला है, शायद मुझे मार के खा मत जाए, बहुत बड़ा जानवर होगा, तो वहाँ से वो तुरंत भाग जाना चाहिए सोच कर चला जाता है। दुम दबाकर भाग निकला, यानी डर कर भाग गए। दुम दबाकर भागना मतलब डर कर भागना। ठीक है, एक मुहावरा है। उसी गांव में एक धोबी रहता था। ठीक है, उसी गांव में अब कौन भी रहता था? एक धोबी रहता था। उसका गधा कहीं चला गया था। ठीक है, अब धोबी का गधा कहीं चला गया था, क्योंकि धोबी के पास क्या होता है, कौन सा जानवर होता है? गधा होता है। क्यों? क्योंकि उस पर सामान ढोने का काम करता है। धोबी सारा दिन बारिश से भीगते हुए ढूंढता रहा, लेकिन गधा कहीं नहीं मिला। अब बारिश लगातार हो रही थी और धोबी का गधा घर में नहीं था, नहीं मिल रहा था, तो धोबी बहुत परेशान था और वो उस बारिश में ही अपने गधे को ढूंढ रहा था। धोबी को परेशान देखकर उसकी पत्नी बोली, ठीक है, कि उसे क्या करना चाहिए, पंडित जी से क्यों नहीं पूछ लेते? क्यों ऐसा कहा गया? क्योंकि हमें जो कोई भी प्रॉब्लम होती है या कुछ भी होता है तो हम उसका उपाय किससे पूछते हैं? पंडित जी से। तो वो बोलती है कि पंडित जी से क्यों नहीं पूछ लेते, उन्हें तो सबकी खबर रहती है। किसे? पंडित जी को। धोबी को पत्नी की बात सही लगी, यानी अब उसे लगा कि मैं दिन भर परेशान हूँ, पानी में भीग रहा हूँ, गधे को खोज रहा हूँ अपने गधे को, लेकिन उसका गधा नहीं मिल रहा है। तो वह क्या कर, तो उनकी पत्नी जो बोल रही है कि सही है, पंडित के पास जाकर अपनी समस्या को हल करनी चाहिए। वह अपना मोटा डंडा लेकर पंडित जी के घर की ओर चल दिया, यानी गधा को हकालने के लिए या संभालने के लिए उसके पास क्या था, एक तो मोटा डंडा, उसको लेकर वो कहाँ चला जाता है, पंडित के घर। पंडित के घर में बारिश का पानी भरा हुआ था। क्यों? क्योंकि हमने पहले ही बताया स्टोरी में कि बहुत ही तेज़ मूसलाधार बारिश हो रही थी। वे पानी को उड़ीच उड़ीच कर बाहर फेंक रहे थे, यानी तेज़ बारिश होने के कारण पंडित जी के घर क्या भर गया था, पानी भर गया था। उलीच उलीच कर, यानी दोनों हाथों से डब्बा या मग्गा से जैसे भी सुविधा हो, वो अपने घर से बाहर फेंक रहे थे, यानी घर से पानी बाहर निकाल रहे थे। तभी धोबी ने आकर पूछा, उसी समय धोबी पंडित जी के पास पहुंच जाता है, महाराज मेरा गधा सुबह से नहीं मिल रहा है, जरा पोथी वाच कर बताइए कि वह कहाँ है। यानी पंडित जी को उसका, सॉरी, धोबी को उसका गधा नहीं मिल रहा था तो पंडित जी के पास बताता है। जैसे हमें कोई भी प्रॉब्लम होने से पंडित जी अपना पोथी खोलते हैं ना, और वाच कर पोथी यानी जिसमें पत्रा होता है, जिसमें से देखते हैं, उसको बोलते हैं <clears throat> बाच कर देख कर या पढ़ कर, ठीक है। बताइए कि वो कहाँ है। जैसे हम पंडित जी के पास जाते हैं, आप लोग गए होंगे तो देखे होंगे कि पंडित जी से कुछ भी पूछो तो एक पुस्तक खोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, जो पुस्तक होती है उसका नाम होता है पोथी। उसमें से देखते हैं, दिन ग्रह सब देखते हैं और बताते हैं बाच कर पढ़कर। पंडित जी बेचारे पहले ही परेशान थे। क्यों पंडित जी क्यों परेशान थे? क्योंकि उनके घर पानी भर गया था। बोले, मेरी पोथी में तेरे गधे का पता ठिकाना लिखा है क्या? यानी तुमने आके मेरे से बोल दिया कि अपनी पोथी पढ़ के बताओ कि मेरा गधा कहाँ है, तो क्या मेरे पोथी में तुम्हारा गधे का एड्रेस लिखा है क्या? जा जाकर किसी गड्ढे या तालाब में देख। यानी गधे लोग किसी गड्ढे में गिर गया होगा या किसी तालाब में डूब गया होगा, जाके वहाँ ढूंढ ले। कौन बोलता है? पंडित बोलता है। ठीक है, थैंक यू बेटा। इसके आगे का नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे।